दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस घंटे को दबाएं मेरी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरी चैनल पे। दोस्तों आज है मेरे पास zebronics Zeb buds C2। सो ये बेसिकली एक टाइप सी ईयरफोन है जो विथ माइक आते हैं। सो आजकल जहां पे हम सारे के सारे मोबाइल फोन्स में you know हमें टाइप सी जैक ही मिलने लगा है। सो I thought कि क्यों नहीं इसे पर्सनली खरीद के इसका एक ऑनेस्ट रिव्यू आप तक लाया जाए। सो डेफिनेटली आज के वीडियो में आप देखोगे इसका एक क्विक अनबॉक्सिंग एंड then इसका ऑनेस्ट रिव्यू मेरे तरफ से। दोस्तों अगर आपको इस earphones को चेक करना है तो मैंने इसकी बेस्ट बाय लिंक को पिन कमेंट में ही दे दिया है। सो, अब इस ईयरफोन का बॉक्स कुछ इस तरीके से दिखता है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये पूरा ट्रांसपेरेंट पैकिंग में आता है एंड यहाँ पे मेंशन है कि 1.2 मीटर Braided Cable है ये, ये कंफर्टेबल टू वेयर होना चाहिए जैसे कंपनी ने लिखा है and extra ear tips pair आपको मिल जाते हैं। यहाँ पे पीछे की तरफ इसकी सारी डिटेल्स बताई गई हैं। यहाँ पे आपको Volume Control मिल जाता है, Metallic Design है एंड टाइप सी कनेक्टर है, तो ये हम देखने वाले हैं। एंड यहाँ पे ये सारी डिटेल्स मेंशन्ड है, ठीक है। नीचे की तरफ बस एक छोटी सी वार्निंग दी गई है कि भाई आप इसे मॉडरेट जो है वॉल्यूम पे यूज़ करें ताकि आपके लिए ये लॉन्ग टर्म यूज़ में बेहतर हो। तो चलो अब इसे अनबॉक्स कर देते हैं। सो, अब zebronics का ये पिटारा खुल चुका है। यहाँ पे बॉक्स है एंड अंदर से ये earphones निकले हैं एंड ये extra tip of earbuds, that's it. तो चलो अब हम इन चीज़ों को कर देते हैं साइड में। अब नज़र डालते हैं earphones पे। सो प्रोडक्ट कैसा है? सो दोस्तों यहाँ पे अगर मैं आपको सबसे पहली चीज़ बताऊँ तो यार इसका जो सफ़ेद कलर है ना, ये बहुत ही शानदार लग रहा है। मतलब ये ऑब्वियसली जब आप इसे you know लगा के यूज़ करोगे तो ये कुछ डिस्टिंक्ट लुक देने वाला है फॉर श्योर। देन यहाँ पे अगर इस कनेक्टर की बात करूँ तो आप देख सकते हो ये ऐसा दिया गया है। यहाँ पे ये मुझे zebronics का लोगो नज़र आ रहा है। देन यहाँ पे अगर वायर की बात करें तो ये है नाइलॉन ब्रेडेड। यहाँ पे एक तरीके से ये इसको एक प्रोटेक्शन दी गई है, ये स्ट्रॉन्ग वाली, ठीक है। यहाँ पे भी आप ये सेम चीज़ देख पाओगे। एंड अगर आप माइक की बात करो तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये zebronics लिखा है एंड यहाँ पे ये आपको कॉल पिकअप या कट करने का बटन, प्लस एंड माइनस का बटन भी दिया गया है। तो अब बता दूं आपको इसका रिव्यू, रादर मैं ये कहूँगा एक ऑनेस्ट रिव्यू। सो दोस्तों मैंने इस ईयरफोन को यूज़ करके देखा हर एक सिचुएशन में and I am pretty much happy to say कि भाई ये ढाई सौ रुपये में ये earphones वर्थ इट है। मतलब मुझे ये प्राइस में मिले हैं। यूजुअली इसकी लिस्टिंग ढाई सौ से साढ़े तीन सौ के बीच में चलती रहती है ऑनलाइन। बात करें अब यहाँ पे म्यूज़िक की, तो दोस्तों म्यूज़िक में हर चीज़ यहाँ पे बैलेंस्ड है, ठीक है। तो इस चीज़ में ये मुझे काफ़ी अच्छा लगा। मतलब नॉर्मली क्या है, मेरी ये पर्सनल चॉइस हो जाती है कि यहाँ पे मुझे ना ज़्यादा बैस वाली चीज़ें नहीं पसंद आती, एकदम जिसमें बैस थम्पिंग और बाकी सारी चीज़ें एकदम कम हो वैसा नहीं चलता। मुझे बैलेंस वाली चीज़ें समझ में आती है। तो मुझे ये मिले हैं balanced earphones which is really good. तो इसके चलते आपको बैस भी अच्छा मिलता है, ट्रेबल भी अच्छा मिलता है, वोकल्स भी आपको सही मिल रहे हैं। तो जब आप इसकी साउंड को लाउड कर रहे हो हंड्रेड परसेंट तक भी लेके जाओ earphones बिल्कुल फटते नहीं हैं एंड इसकी जो फिटिंग है ये भी डेफिनेटली काफ़ी मस्त है। इसको अगर आप ऐसे कान में आप रखते हो ना तो भाई ये डेफिनेटली बहुत हल्का लगता है, मतलब बिल्कुल महसूस नहीं होता कि you know कि आपने एक्चुअली कुछ पहना है। मुझे इस ईयरफोन के माइक की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी लगी। सो जो काम तो अच्छा करता ही है एंड दिखता भी अच्छा है एंड जिसके टैक्टाइल बटन्स भी बहुत ही मस्त दिए हैं। सो ओवरऑल मुझे इसकी ये क्वालिटी भी अच्छी लगी, मतलब कंपनी ने इसकी डिज़ाइन पे एंड ये कैसे काम करेगा इस पे अच्छा खासा ध्यान दिया है। आपकी जो फिंगर्स हैं वो गलती से भी दूसरे बटन को प्रेस नहीं करती, मतलब अच्छा खासी स्पेस दी गई है। आप अगर माइनस का बटन दबाना चाहते हो तो माइनस ही दबेगा, you know, तो उतनी स्पेस दी गई है कि आपकी ये फिंगर बराबर उसे प्रेस कर पाए। टेस्टिंग की बात करूँ तो मैंने इसे मेरे वन प्लस नॉर्ड पे टेस्ट करके देख लिया एंड ये परफेक्टली काम कर रहा है। इसका माइक मस्त काम कर रहा है, you know, तो जिससे मैंने कॉल पे बात की कोई दिक्कत आई नहीं है। सो ये यूजुअली हर कोई टाइप सी वाले फ़ोन पे बराबर काम करना चाहिए, इसमें कोई दिक्कत आएगी नहीं। ड्यूरेबिलिटी की बात करूँ तो अब वो तो आने वाला टाइम ही बताएगा कि ये कितना लंबा चलने वाले हैं। अगर एक तरीके से देखा जाए तो अगर इसकी ड्यूरेबिलिटी एटलीस्ट छः महीना भी चली तो भी बहुत ही अच्छी बात हो जाएगी। हाँ, एक चीज़ है कि सिंस ये जो earphones है ये लाइट कलर के हैं तो भाई ये शायद ये महीने डेढ़ महीने में ये मैले ज़रूर हो जाएंगे, इसका कलर वाइट से थोड़ा सा ऑफ वाइट हो जाएगा, ऐसा मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। सो let's see, अभी तक तो मैंने इसे बस सिर्फ तीन चार दिन ही यूज़ किया है। सो, मेरा फाइनल वर्डिक्ट यही है कि दोस्तों अगर आपको ढाई सौ रुपये में एक अच्छे टाइप सी वाले केबल चाहिए, वो भी एक ब्रांडेड केबल चाहिए जो आपको डे टू डे यूज़ में काम आ जाए एंड एकदम बढ़िया आपको साउंड आउटपुट दे, बैलेंस्ड आउटपुट दे, then you can definitely go for this one. मैंने इसकी बेस्ट बाय की लिंक दे दी है पिन कमेंट में, वहीं से आप इसे ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा।